Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज का रूटीन मेरा बहुत बिजी वाला रूटीन है, जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। इस वीडियो पर काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैं रूटीन जो है आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो देखिए, यहाँ का मैं इसलिए शूट नहीं करती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि मेरी जो लेत बात है वो एक ही कंबाइन मतलब बनी हुई है, तो इस वजह से मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती हूँ। और एक कमेंट भी आया था बहुत ही ज़्यादा बुरा कि मैं बहुत ही लो middle class फैमिली से हूँ, बहुत ही गंदे तरीके से रहती हूँ जो भी। तो देखिए, जै हम जैसे भी हैं अपने घर में हैं और हम किसी से बोल तो नहीं रहे कि हमें मतलब ये नहीं है वो नहीं है, लेकिन हम अपनी छोटी सी खुशी में भी बहुत खुश हैं। आप इतने रईस हैं, अपने लिए हैं, हमें क्या है, हम आपसे मांग थोड़ी रहे कुछ, लेकिन हम जैसे भी हैं हमारे लिए हम सही हैं। तो इसीलिए मैं इस वाले वीडियो को ज़्यादा मतलब बड़े सोच समझ कर मैंने बनाया है, क्योंकि बहुत ख़राब लगा था मुझे जब जिसने भी ये रहा होगा कोई रईस तो उसने कमेंट किया होगा, तो ठीक है अपने लिए है। तो इसीलिए मैं ऐसा वाला वीडियो नहीं बनाती हूँ। एक बार और मैंने किया था आप लोगों से, मैंने कपड़े धोए थे, तो आप लोग जानते ही हैं मेरा घर अभी बन रहा है, किचन भी मेरी तैयार नहीं हुई है अभी। किचन में तैयार हो जाएगी तो अपने आप मैं फिर वहीं काम करूँगी ना, तो यहाँ वहाँ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी मुझे। यहाँ पर गरीब और अमीर की बात अगर हो रही है तो मैं एक बात और बोलूँगी कि इस दुनिया में कौन रईस नहीं है, सब रईस हैं। कोई पैसों से रईस है तो कोई रिश्तों से रईस है। प्लीज़ मेरी बात को बुरा मत मानिएगा। और बाकी आप लोगों की सोच है कि आप लोग किस तरीके से कैसे ट्रीट करते हैं लोगों को। मैं जो मैंने कल सरसों की साग वो की करके रखी हुई थी ना बॉईल करके, तो वो मैं बना रही हूँ। सरसों की साग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर अदरक लिया है, जो पिसा हुआ रखा था वो ले लिया है, हरी मिर्चें, टमाटर और ये भाजी पीस लूँगी अच्छे से। सरसों की साग का कॉम्बिनेशन तो आप सभी लोग जानते ही हैं कि ज़्यादातर इसका कॉम्बिनेशन मक्के की रोटी के साथ ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन कोई बात नहीं, मेरे पास नहीं है तो मैं फ़िलहाल इसी में काम चला लूँगी, जो नॉर्मल रोटी है ना वो। तो बस इसे मैं पीस लूँगी अच्छे से और इसे छौंक दूँगी अभी। और इसको बहुत ही सिंपल सी ही ऐसे ही मैं बनाती हूँ, ज़्यादा इसमें कोई मसाला तो डालती नहीं, आप लोगों से मैंने पहले भी कहा था और अभी आप लोग देख लीजिएगा। कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल लिया है, उसमें मैंने राई डाली है, छोटी वाली जो राई होती है वो डाली है, थोड़ा सा हींग डाला है और इसके बाद ये मैं पूरा जो आ, भाजी पीसी हुई थी वो मैं डाल दूँगी और इसे बस बहुत अच्छे से पकाना है, बहुत ही अच्छे से। तो इसमें जितना पानी रहेगा ना मॉइस्चर, वो सारा इसमें से हट जाना चाहिए। एकदम सूखी हुई भाजी रहती है ना, सूख जाएगा पानी तो वो नहीं होना चाहिए। तो जब तक मैंने वहाँ पर पकने के लिए भाजी चढ़ा दी है ना, यहाँ पर मैं बर्तन धुल रही हूँ।
मैंने भाजी को पकने के लिए छोड़ दिया है, जब तक मैं यहाँ पर अपना जो बर्तन है वो धुल लूँगी। और मैंने सबको नहीं कहा है, आप लोग प्लीज़ बुरा मत मानिएगा। जो लोग भी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि अब मेरे चैनल पर तो सभी लोग देखते हैं कौन है, मैं, कौन रईस, कौन गरीब है। अब मैं देख थोड़ी ना रही हूँ, लेकिन जिनको अच्छा नहीं लगता है उनको मैं बोल रही हूँ। मेरे लिए तो सभी बराबर हैं, बाकी आप लोगों की सोच है कि आप किस नज़र से देखते हैं।
बर्तन धुल गए हैं, बस फटाफट से हमें खाना चढ़ा कर आई थी तो वो भी देख लेती हूँ। सुबह सुबह ना ऐसे भागा दौड़ी लगी रहती है तो ऐसे काम होते हैं, फिर भी मैं लेट हो गई हूँ। साढ़े आठ बज गए हैं और यहाँ भाजी भी अच्छे से पक गई, चावल भी देखिए कितने अच्छे से भाजी पक गई है और लगी भी नहीं बिल्कुल, क्योंकि मैं धीमी आँच करके गई थी ना, ये अच्छी पक गई, अच्छी बढ़िया पक चुकी है ये। जितना पानी इसमें था ना सारा सूख गया है। सरसों की साग में पानी ज़्यादा नहीं डालते हैं, ऐसे ही बनाती हूँ मैं। थोड़ी सी और पकने दूँगी। यहाँ चावल हो रहे हैं, मैं धीमा करके गई थी तेज़। तो ये है मेरा सुबह का बिजी वाला <laughs> दिन है। मुझे फटाफट से अब नहाना है, तैयार होना है, फिर उसके बाद मुझे जाना है कंपनी के लिए। काम पूरा कंप्लीट हो गया, बस मुझे फटाफट से एक बार और झाड़ू लगानी है क्योंकि खाना बनाया है तो कुछ कुछ ऐसे ही गिर गए हैं कचरा वगैरह वो।
अच्छा ऐसा काम ये अभी इसीलिए चल रहा है, जैसे मैंने बताया आप लोगों को लैत बात का, वहाँ पर मैं इसलिए काम अभी कर रही हूँ क्योंकि अभी मेरी किचन जो है ना वो तैयार नहीं हुई है। जिस दिन किचन तैयार हो जाएगी तो फिर वहाँ फिर और काम होंगे ही नहीं ज़्यादा, मतलब बर्तन जो वगैरह है ना वो वहाँ पर फिर नहीं करूँगी, क्योंकि फिर तो किचन में ही सारी सुविधा हो ही जाएगी। अभी हो गई हो गई है, पानी वानी सब हो गया, लाइट हो गया, लेकिन आ, नीचे का भी अभी काम नहीं हुआ, मार्बल भी नहीं लगा, आ, जो मतलब मार्बल लगता है ना वो नहीं लगा है। आ, क्या बोलते हैं, ग्रेनाइट, सॉरी मार्बल बोल रही, ग्रेनाइट नहीं लगा हुआ है, तो इस कारण से वहाँ पे मैं काम नहीं कर रही हूँ। और अभी बहुत ही ज़्यादा डस्ट है वहाँ, तो इस वजह से रुके हुए हैं। जब सारा काम हो जाएगा ना तो फिर मेरा सारा अच्छे से हो जाएगा। तो इसी वजह से मैं आप लोगों से ना सिर्फ जो कमरे के अंदर जो काम करती हूँ या बाहर थोड़ा बहुत रहता है वो आप लोगों से शेयर करती हूँ। लेकिन प्लीज़ आप लोग मेरी इस बात को भी समझेंगे और प्लीज़ बैड कमेंट मत कीजिएगा। मैंने बड़े सोच समझ के वीडियो आप लोगों से शेयर किया, मैंने सोचा चलो आप लोग बोलते हैं तो मैंने सोचा ये भी करते हैं। तो देखिए सुबह के मेरे धीरे धीरे सारे काम हो गए हैं सुबह, और पूरी और आज इतने जल्दी काम क्यों किया, क्योंकि आज भैया मुझे काम से स्टार्ट करना है ना, तो बहुत ही ज़्यादा छुट्टी ले लेती हूँ ना तो फिर तकलीफ़ होने लगती है हाथ पैरों में कुछ भी। तो मैंने सोचा काम शुरू करते हैं।
अपना। तो यहाँ नहा धोकर मैं रेडी हो गई हूँ, तैयार हो रही हूँ और बहुत ही सिंपल सा जो मेरा मेकअप होता है वो मैंने किया है, कुछ भी नहीं किया है। मैंने सबसे पहले तो बहुत सारा तेल लगा लिया है, वो भी नारियल का मुँह पे। कोई क्रीम नहीं लगाई है, तेल लगाया है अच्छा लगता है मुझे। तो और बिंदी लगाई है, थोड़ी सी लिपस्टिक लगाई है और मैंने मांग भरी है, बस इतना ही मेरा मेकअप है। मैंने कुछ भी क्रीम नहीं लगाई। तो यहाँ जाने के लिए मैं बैठी थी और यहाँ पे पता ही है, आप लोग बोलते हैं ना, मेरे हस्बैंड बोलते नहीं हैं। तो आप लोगों को लगते हैं ना कि बहुत सीधे साधे हैं, कुछ नहीं बोलते हैं तो ऐसा नहीं है, बहुत ही सीधों में ही ज़्यादा वो होते हैं, क्या बोलते हैं, गुण। <laughs> तो ऐसे हैं वो। और यहाँ पर पता नहीं किस टॉपिक पर मैं बातें कर रहे थे हम लोग, मुझे भी कुछ याद नहीं है, लेकिन कुछ बातें कर रहे थे ज़रूरी और उसके बाद फिर हम निकल जाएँगे। तो चलिए जाते हैं।
चलो चलते हैं अपने काम धाम में, शुरू हो जाते हैं। बहुत हो गई है छुट्टी में, काम शुरू किया जाए जिसमें सारे। यहाँ पे हो रही है मेरी समझ जाना चाहिए, जब वही बता दे रही हूँ, गाड़ी कितने दिनों से वैसे साफ़ नहीं हुई है, उसको धोना रहा था मैं कल, अब धो लेंगे ना। मैंने ये बांध लिया है, इसी को मैं मास्क बना लूँगी आधा इस तरीके से। चलिए चलते हैं, अब बज गए हैं नौ, मैंने बोला था आप लोगों से।
तो अभी हम लोग आ गए हैं। अच्छा बाहर का भी यहाँ का भी लोग बोलते हैं, आप ही लोग बोलते हो कि पहले बोलते हो बाहर का भी दिखाया करो, फिर कोई बोलते हैं कि बाहर ज़्यादा सूट मत किया करो, रिस्क है। तो ऐसा है कि बाहर हम लोग जाते हैं तो वीडियो तो मैं ही बनाती हूँ ना, तो इसमें क्या है। <laughs> मेरे हस्बैंड गाड़ी चलाते हैं, मैं बनाते जाती हूँ। तो मैंने यहाँ पर स्टॉल का ही मास्क बना लिया है और लगा लिया है। तो बस अब मैं और यहाँ पर आ गए थे हम लोग और आने के बाद बस अभी आ, मतलब कार्तिक के टाइम पे हम आ गए थे और कार्तिक की स्कूल स्कूल लेने जाना है उसे और उसके बाद मैं यहाँ पर ताला वगैरह खोल दूँगी, लगा कर जाना पड़ता है। वह टाइम लग जाता है क्योंकि वहाँ जाते हैं ना तो टाइम लग जाता है, आधा हाँ एक घंटा तो लग ही जाता है, ज़्यादा ही लग जाता है टाइम टाइम का तो वहाँ का कोई फ़िक्स ही नहीं है। और बस आने के बाद मैं नाश्ता बना रही हूँ और नाश्ते में ये बना रही हूँ ब्रेड ब्रेड डोसा। ब्रेड डोसा ही मैंने इसका नाम रखा है क्योंकि मैं ये बनाती रहती हूँ। मैंने आप लोगों से काफ़ी दिनों पहले बताया था कि मैं जब इडली का बैटर मैंने एक बार और इसके पहले बनाया हुआ था, ये तो मैंने दोबारा से बना लिया है। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं कुछ अच्छा सा एक नाश्ता बनाऊंगी इडली के बैटर से, जो ब्रेड के साथ। तो आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर मैं बन, अभी मैंने चाय बनाई है तो चाय मैंने निकाल कर रख ली है। और ये देखिए, सबसे पहले मैं प्लेन वाले बना रही हूँ कि क्योंकि कार्तिक की वजह से मुझे ना प्लेन वाले बनाने पड़ते हैं।
और इतने अच्छे लगते हैं ना, बहुत ही अच्छे। अगर इसके साथ अगर आलू की जो स्टफिंग होती है ना, हम जो भी जैसे कि आलू का कुछ भी बनाते हैं, सब्ज़ी बनाते हैं ना समोसे वाली या जो भी तो अगर आप लोगों ने नहीं देखी ना जो समोसे के साथ, समोसे के लिए मैं बनाती हूँ आलू की सब्ज़ी, आप लोग देख लीजिएगा। वैसी अगर सब्ज़ी इसके साथ हो ना तो और भी अच्छे लगते हैं, एकदम डोसा जैसा लगेगा। इसके ऊपर थोड़ा सा ऐसे लगा के बहुत अच्छा लगेगा। और कढ़ाई में बना रही हूँ, कढ़ाई में ये बनाती हूँ ना जब भी मैं उत्पम या ये वाले जो ब्रेड डोसा, तो बहुत ही अच्छे बनते हैं, एक भी नहीं चिपकते हैं। वैसे आयरन के तवे में भी नहीं लगते हैं, अच्छे बन जाते हैं। मुझे इतनी ज़्यादा जल्दी है क्योंकि काफ़ी लेट हो गए थे हम, तो फिर मैंने दोनों चीज़ चढ़ा लिया है। साइड में दूसरे वाले गैस पे मैंने तवा भी रख दिया है, यहाँ पर मैं कढ़ाई में भी बनाते जा रही हूँ। तो ये सिंपल वाले इसमें मैं कार्तिक के लिए पहले बना दूँगी, फिर उसके बाद मैं इसमें थोड़े से मैंने प्याज, मिर्ची और टमाटर काट के इसमें मिला दिया है। तो इसके साथ अब मैं ये इस तरीके से बना दूँगी। आप लोगों को ये वाली डिश काफ़ी पसंद आई थी, बहुत पहले मैंने बनाई हुई है, मुझे भी ध्यान नहीं है, काफ़ी दिनों पहले बनाई है। तो आप लोग ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छे लगते हैं। और नारियल मूंगफली की चटनी हो तो और भी मज़ा आ जाता है, बहुत ही अच्छे से डिप करके। और मैंने बनाई हुई भी है, तो उसकी रेसिपी मैंने शेयर नहीं की हूँ आप लोगों के साथ, क्योंकि बहुत बार मैंने की थी और आज थोड़ा सा जल्दबाजी भी है थी इसी वजह से। लेकिन आप लोगों को मेरा जो नारियल मूंगफली की चटनी की रेसिपी पूरी डिटेल में आप लोगों को डोसे की रेसिपी के साथ ज़रूर मिल जाएगी, आप एक बार देखिएगा। उस वीडियो को भी आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया है, तो आप लोग देखिएगा, मिल जाएगी मेरे चैनल पर। तो यहाँ पर देखिए फटाफट से मैंने दोनों में जल्दी जल्दी करके सेक लिया है। बर्तन थोड़े ज़्यादा गंदे हो गए, पर यह है कि काम थोड़ा जल्दी हो जाएगा। बर्तन मैं दोबारा भी मांज लूँगी। लेकिन क्या है, जब काम होता है ना तो फिर मेरा ऐसे ही काम चलता रहता है, बहुत जल्दी वाला काम। सुबह सुबह के मेरे ऐसे ही काम मुझे इतने फटाफट से निपटाने होते हैं कि क्या बताऊँ मैं। <laughs> यहाँ कार्तिक का देखिए लाड़ <laughs> ऐसे ही करता है। जब उसकी कोई मनपसंद चीज़ बनती है ना तो फिर वो ऐसे ही लाड़ करता है। और उसकी तो आदत ही है, मेरे कार्तिक की बहुत ज़्यादा बेकार वाली आदत है। पूरे दिन मतलब है ना, ऐसा कोई दिन नहीं छूटता होगा जब वो मुझे बस चुम्मी करता रहता है। तो उसका यही काम है सुबह शाम। तो हम लोग जा रहे हैं छत में, वहीं पर हम नाश्ता करेंगे, खाएँगे, पिएँगे, फिर वहीं हम फिर काम में लग जाएँगे। खाना बनाकर ही गई थी मैं तो खाना जो साग बनाई थी ना वो और चावल बनाया है हमने। तो यहाँ हमारा ये नाश्ता रेडी है, आप लोग भी आ जाइए और नाश्ता कर लीजिए यम्मी यम्मी सा। और ये डिश ना आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा, मेरे कहने पर आप देखना बहुत पसंद आएगी आप लोगों को। रे, सेम रेसिपी है, बस आप जो इडली का बैटर होता है वो सेम है और बस ब्रेड लाना है। दस रुपये वाला पैकेट भी ला सकते हैं, उससे बहुत अच्छे से भी बन जाएँगे। छोटा भी ला सकते हैं, बड़ा जो आपको पसंद हो वो ला सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अच्छा हाँ पैर को लेकर फिर कमेंट आ रहे थे। तो देखिए अभी मोड़ने की कोशिश की ना तो उनसे नहीं बन रहा था, बिल्कुल भी मोड़ने तकलीफ़ होने लगी थी। तो मैंने फिर बोल दिया उनसे कि रहने दो, ऐसे ही बैठ जाओ। तो देखिए जब तकलीफ़ होती है ना तो फिर मैं क्यों ज़बरदस्ती किसी को फोर्स करें तो जैसा उनसे बनता है वो वैसा बैठ के खाते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे। तो चलिए इसी के साथ आज का वीडियो एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आएगा। हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Bye bye.